Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
देखिए, कोरोना महामारी के दौरान जैसे जैसे सरकार को लगा कि बहुत ज़्यादा सख्ती बरतनी चाहिए तो सरकार ने और प्रशासन ने उन इलाकों के अंदर बहुत सख्ती बरती है। लेकिन जब से अनलॉक 1.0 की शुरुआत हुई है और उसके बाद जब रियायत दी गई है लोगों को वापस से, जो उनकी दैनिक दिनचर्याएं हैं वो वापस से जब शुरू हो रही है, तो नज़र आ रहा है बाज़ार के अंदर कि किस तरीके से लापरवाही जो खुद दुकानदार हैं और जो मजदूर इस वक्त जो कई कामगार हैं जो काम कर रहे हैं दुकानों के ऊपर, वो बहुत बड़ी लापरवाहियों को बरतते हुए नज़र आ रहे हैं। या तस्वीरों के अंदर आप देखेंगे कि जहाँ कचौरियाँ बन रही हैं वहाँ कचौरी की दुकान पर जो कामगार काम कर रहे हैं, उन्होंने जब काम कर जब काम करते हैं वो तो उस दौरान अपना मास्क जो है उसको नीचे कर लेते हैं और MTTV India का जब कैमरा जब कैमरामैन उनको नज़र आता है तो उसके बाद तुरंत उस मास्क को ऊपर लगा लेते हैं। ठीक इसी प्रकार आप जब एक ये ये, ये जो विजुअल आपके सामने लगातार हम दिखा रहे हैं, दूसरे विजुअल में भी आप देखेंगे किस तरीके से दुकानदार जो है वो दुकान पर खड़ा हुआ है और खड़े होने के बावजूद भी मास्क दुकान पर नहीं लगा रखा है। मावे की दुकान के हालात को भी आप तस्वीरों के अंदर देख रहे हैं कि इस तरीके से जो व्यापारी है वो दुकान पर बैठे हुए हैं लेकिन मास्क नहीं लगाते हैं, लेकिन जैसे ही उनको कैमरा नज़र आता है तुरंत प्रभाव से मास्क लगाना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे में एक बड़ी मॉनिटरिंग की सख्त ज़रूरत है, क्योंकि कोरोना का जो महामारी जो है वो कभी चली नहीं गई है, उसका कोई समाधान नहीं हुआ है। सिर्फ और सिर्फ आ, सरकार ने दैनिक दिनचर्याओं को शुरू किया है, लेकिन कोरोना का जो वायरस है वो ख़त्म नहीं हो गया है। महामारी से बचने के लिए लोगों को जो इंतज़ाम इस वक्त करने हैं उसमें लापरवाही यहाँ पर आ, दिखाई दे रही है। कई लोग लगातार आ, सोशल मीडिया पर लिखते हुए आ रहे हैं कि बाज़ार में बहुत कोताही बरती जा रही है, लापरवाही बरती जा रही है दुकानदारों व्यापारियों के माध्यम से, और उसी का आ, उसी को आ, तस्वीरों में कैद करने की MTTV India ने कोशिश की है। तो तस्वीरों में बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि किस तरीके से शहर में आ, इस तरीके से बहुत दुकानदार, हालांकि काफ़ी हद तक लोग इसको लेकर, कोरोना को लेकर जागरूक हुए हैं और वो अपने आ, मास्क को वियर्स कर रहे हैं, इस वक्त सैनिटाइजर्स का उपयोग आ, कर रहे हैं। लेकिन ये जो छोटी-छोटी दुकानें हैं, इन दुकानों के ऊपर नज़र ये आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे ग्राहकों की जो आवाजाही है वो बड़ी संख्या में होती है। कचौरी की दुकान पर, मिठाइयों की दुकान पर, मावे की दुकान पर, इन दुकानों के ऊपर जो ग्राहकों की आवाजाही होती है वो बहुत बड़ी संख्या में होती है। और आ, सबसे बड़ी आ, बात यह है कि जब कैमरे दिखाई देते हैं या फिर पुलिस प्रशासन या निगम का कोई अधिकारी जब दिखाई देता है, तब तुरंत प्रभाव से मास्क को बिल्कुल इसी अंदाज में ऊपर चढ़ा ऊपर कर लिया जाता है, जो कि बहुत बड़ी चुनौती बनी हुई है। और इसको तो बहुत समझने की ज़रूरत है। और इस पूरे घटनाक्रम में हमने एक तस्वीर ये भी देखी है कि जो Ajmer सीओ नॉर्थ हैं डॉक्टर प्रियंका, वो भी ग्राउंड पर मौके पर पहुंच रही हैं और जाकर लोगों को, व्यापारियों को, दुकानदारों को, जो शहरवासी हैं उनको समझाने की कोशिश कर रही है कि इस तरीके से जो मास्क है ये आपके लिए ही उपयोगी है, कोरोना से बचाव के लिए बहुत ज़रूरी है और आपको इसको उतारना नहीं है। तो तस्वीरें दोनों हम आपको दिखा रहे हैं, दोनों तस्वीरों में स्पष्ट तौर पर नज़र आ रहा है एक तरफ पुलिस प्रशासन पूरी मुस्तैदी के साथ में जागरूक करने का काम कर रहा है, जागरूक अभियान शुरू हो चुका है और आ, लेकिन दूसरी ही जो तस्वीर है वो बेहद चिंता करने वाली तस्वीर है और इसके लिए जो अजमेर के शहरवासी हैं उनको जागरूक होना पड़ेगा और उनको खुद को अगर कहीं पर ऐसे हालात नज़र आते हैं तो उस पर उनको टोकना भी चाहिए, जागरूक भी करना चाहिए। और इसके साथ में सख्ती की सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस वक्त अजमेर शहर के अंदर दिखाई दे रही है कि पुलिस प्रशासन जो है, जिला प्रशासन है, वो सख्ती बरतना शुरू करे और जो लोग नियमों की पालना नहीं करते हैं, अगर उनको जागरूकता के बावजूद भी अगर वो नहीं समझ रहे हैं तो यहाँ पर बिल्कुल तस्वीरों में जो नज़र आ रहा है उसके मुताबिक ऐसा लगता है कि एक बड़े ठोस कदम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, यानी कि सीधे तौर पर इनके ऊपर जो चालान की जो कार्रवाई है वो कहीं ना कहीं होनी चाहिए।
के सामने।
हमें गाइडलाइंस यही दी गई थी तो एक डिस्टेंस बना के रखें और कम से कम दो फीट की दूरी होनी चाहिए और दुकानों के आगे राउंड शेप में वो बना के रखना ताकि कोई अलग अलग नहीं हो तो, तो दूरी बनी रहे। ये बना के रखा था तो ही हमें अनुमति मिली थी दुकान खोलने की।
और क्या चीज़ के लिए दी थी? मास्क वास्क लगाने
मास्क लगाने का दिया था, सैटरडे अपने ये सैनिटाइज़र लगाने के लिए रखा था, वो भी रखा हुआ है हमने, सैनिटाइज भी रखा हुआ है।
सैनिटाइजर।
जो कस्टमर आता है हम उसको भी सैनिटाइज करके उसके बाद ही बात करते हैं।
लेकिन दादा आपके आसपास के दुकानदार धज्जियाँ मार रहे हैं, ना कोई मास्क लगा रहा है, ना ग्राहक के दुकान पर ग्राहक के पास मास्क है, क्या कहना चाहोगे आप?
नहीं तो अगर वो अगर नहीं कर रहे तो मैं आज ही इनको और कर देते हैं, बोल देते हैं इनको, अगर इनकेस नहीं करते तो मैं खुद ही इनकी फ़ोटो निकाल के इनका चालान करवाऊंगा।
आपका नाम?
हाँ, मेरा नाम लक्ष्मण टेकवानी, मार्केट का सेक्रेटरी हूँ।
जी, जनरल आज कंपैरेटिवली एज you know कि सैटरडे है तो कोशिश ये की गई कि मास्क पहनने के लिए लोगों को ज़्यादा मोटिवेट किया जाए, क्योंकि वो एक स्ट्रॉन्ग पहलू है लॉकडाउन के आगे चलने का। काफ़ी जने जो हैं वो जैसे कहते हैं लापरवाही पूर्वक, ऐसा नहीं है कि नहीं मानना है, पर कई कई बार गले में लगा लेते हैं या नहीं लगाते हैं क्योंकि जनरल पसीना वगैरह रहता है, तो उसी की समझाइश की गई है बाज़ार के अंदर कि ये लोग मास्क पहनें।
दीदी, बहुत सारी दुकानों ने मास्क नहीं लगाया तो उन पर क्या कार्रवाई करी जाएगी?
पहले एक बार समझाइश कर रहे हैं, नहीं मानेंगे तो डेफिनेटली चालान तो किया ही जाएगा, लेकिन अगर उसके बिना बाज़ार को साथ लेके चला जा सकता है तो कोशिश।